Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं अप्पम, एक बहुत ही हेल्दी क्विकर नाश्ता। मतलब आप फटाफट से सुबह की भागदौड़ में बना सकते हैं और हेल्दी तो मतलब सब्जियों से भरपूर है तो हेल्दी तो ऑफकोर्स है ही। तो चलिए बिना देर किए बनाना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो अप्पे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप कॉर्न ले लिया है और इसको हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। थोड़ा सा मैं थोड़ा डिफरेंट तरह से बना रही हूँ ना, थोड़ा सा मतलब हेल्दियर ऑप्शन और। तो इसको हम एक बार ग्राइंड कर लेंगे, पेस्ट नहीं बनाएंगे, बिल्कुल दरदरा सा कर लेंगे। एक बार चलाएंगे बिल्कुल ऐसा हो जाएगा इस फॉर्म में। उसके बाद फिर हम लेंगे यहाँ पे एक बाउल, उसमें मैंने डाला है एक कप सूजी। सूजी के बाद फिर हम इसमें आधा कप दही, मतलब जितना मैंने सूजी डाला है उसका आधा कप मैंने यहाँ पे दही डाला है। दही आप फ्रेश यूज़ करिएगा, ज़्यादा खट्टी दही मत यूज़ करिएगा। उसके बाद ये जो कॉर्न मैंने ग्राइंड करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें सबसे बड़ी बात है ना कि आप जो भी सब्ज़ी, आपको गाजर वगैरह या जो भी आपको खाना है, आपको अच्छा लगता है, आप लाइक करते हैं, उसको आप डाल सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है, उसको मैंने बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है। फिर मैंने एक प्याज डाला है, थोड़ी सी शिमला मिर्च डाली है। और उसके बाद फिर अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया। तो बस इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी। इसमें आपको सूजी को सोक करके रखने की ज़रूरत नहीं है, इंस्टेंट है, आप आराम से फटाफट से आप इसको बना सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डाल के अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अभी यहाँ पे थिक है इसकी कंसिस्टेंसी, तो थोड़ा सा पानी और मैंने इसमें ऐड किया है। तो ये देखिए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी का चाहिए आपको बैटर। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, अपने स्वाद अनुसार आप नमक डाल लें इसमें। फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च डाला है, कुटी हुई लाल मिर्च, और ये इनो का जो सैसे आता है ना, वो एक सैसे पूरा इसमें मैंने डाल दिया है। फिर इनो को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और फिर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे बैटर को। एक साइड में आराम से हल्के हाथों से इसको अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही क्विकर नाश्ता है, आप इजी है, बहुत आराम से बना सकते हैं। सुबह जब हम को समझ में नहीं आता ना कि हम बच्चों के लंच में क्या दें, तो आप इजीली बना के और दे सकते हैं। बच्चे भी खुश होके खाएंगे और आप भी खुश, बच्चे सब्जियां खा रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैंने एक अप्पे पैन ले लिया है, उस पर थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया ऐसे। उसके बाद एक एक चम्मच हम इस पर फिलिंग रखेंगे, एक एक चम्मच हम फिलिंग डाल देंगे इसमें।
बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड, और मसाले भी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं। बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल recipe है। शाम की भी भूख में आप बना सकते हैं और मॉर्निंग में तो बेस्ट है। उसके बाद ये मैंने सारी फिलिंग इसमें डाल के और ढक दिया है पाँच मिनट के लिए। जब ये नीचे से एक साइड से पक जाएगा तो हम इसको पलट लेंगे ऐसे। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह मैंने एक एक करके ये सारे अप्पम को मैंने यहाँ पे पलट लिया था। और जब सारा जब एक बार फिर हम पलट लेंगे तो फिर ऑयल से थोड़ा सा और ग्रीस कर लेंगे ऊपर से भी, और उसके बाद फिर दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे। अब ये दोनों साइड से अच्छे एकदम क्रिस्पी पक जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे एकदम क्रिस्पी भी हो जाते हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं, ऊपर से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो ये हमारे अप्पम बिल्कुल बन के रेडी हैं। आप इनको चटनी से इंजॉय कर सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसके साथ ग्रीन वाली चटनी भी बना सकते हैं, नारियल की भी चटनी बना सकते हैं, किसी के भी साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आपको recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के लिए के साथ, तब तक बाय बाय।